दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने बिजली बिल का भुगतान हर महीने समय पर नहीं कर रहे हैं तो आपको कितने का नुकसान हो रहा है। यानी कि अगर आप अपना बिल समय पर भुगतान करते तो आपको कितना बिल देना पड़ता, और आप अगर समय पर भुगतान नहीं कर रहे हैं तो आपको कितना बिल पे करना पड़ता है। दोनों में क्या डिफरेंस अमाउंट होगा, कितना अमाउंट आपको अधिक पे करना पड़ेगा अगर आप अपना बिल समय पर भुगतान नहीं कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप लगातार छः महीने तक अपना बिल भुगतान नहीं करते हैं, या फिर साल भर नहीं करते हैं, या फिर दो साल तक अपना बिल भुगतान नहीं करते हैं, तो उसके बाद जो आपको अमाउंट पे करना पड़ेगा, और अगर आप हर महीने पेमेंट करते हैं तो आपको जितना अमाउंट पे करना पड़ता है, दोनों में कितना अमाउंट का डिफरेंस आएगा, कितने रुपए आपको अधिक पे करना पड़ता है, उसके बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप अगर अपने बिजली बिल का भुगतान समय से पहले करते हैं, समय पर करते हैं, तो आपको जो भी आपका बिल अमाउंट है उससे कम पे करना पड़ता है। उसमें आपको कुछ rebate मिल जाता है, तो जितना भी आपका अमाउंट बिल बनता है उससे कुछ कम अमाउंट पे करते हैं तो आपका बिल भुगतान हो जाता है। जैसे अगर मान लीजिए आपका बिल एक हज़ार रुपये का बनता है, तो आप अगर उसको टाइम से पहले पेमेंट करते हैं तो आपको एक हज़ार नहीं पेमेंट करना पड़ता है, आपको एक हज़ार से कुछ कम अमाउंट होता है, यानी नौ सौ पचहत्तर रुपये पेमेंट करना पड़ेगा या नौ सौ अस्सी रुपये पेमेंट करें। हर स्टेट में ये अलग अलग होता है। तो आपको जो भी अमाउंट आपका टोटल बिल होता है उससे कुछ कम अमाउंट पेमेंट करना होता है, जो कि आपको rebate के रूप में मिलता है आपको टाइम पे पेमेंट करने के लिए। इसके उल्टा अगर आप अपना बिजली बिल का भुगतान लेट से करते हैं तो आपको एक जो rebate अमाउंट आपको मिल रहा होता है वो rebate अमाउंट तो नहीं ही मिलता है, साथ ही साथ आपको एक्स्ट्रा फाइन उस पर चार्ज कर दिया जाता है। यानी कि अगर आपका एक हज़ार का बिल है तो एक हज़ार तो देना ही पड़ेगा, उस पर कुछ आपको ब्याज लग जाता है या फिर Late fine लग जाता है, तो आपको एक हज़ार से कुछ अधिक रुपया पेमेंट करना पड़ता है। यानी हो सकता है एक हज़ार पंद्रह पेमेंट करना पड़े, एक हज़ार बीस पेमेंट करना पड़े, तो जो भी आपका बिल अमाउंट है उससे अधिक पेमेंट करना पड़ जाता है। तो इस कारण आपको दोगुना नुकसान होता है, एक तो rebate अमाउंट छूट गया आपका और ऊपर से Late fine भी लग गया। तो इस तरह से आपको डबल डबल नुकसान होने लगता है अगर आप अपना बिल लेट से पेमेंट करते हैं तो। तो चलिए अब हम एक कैलकुलेशन समझते हैं कि आप अगर अपना बिल लगातार छः महीने, एक साल या दो साल तक अपना पेमेंट नहीं करते हैं तो आपको कितना नुकसान होगा, कितना अधिक बिल भरना पड़ेगा। दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर एक चार्ट देख रहे हैं, इसमें मैंने मंथली बिल एक हज़ार रुपया मान लिया है कि आपका, मान लीजिए आपका मंथली बिल एक हज़ार रुपये बनता है। आप इसमें देखिए दो पार्ट है, एक है जो ग्रीन कलर में है, दूसरा है जो पिंक कलर का लिए या फिर रेड कलर में है। तो ग्रीन कलर में क्या है, एक ऐसा चार्ट है जहाँ पे कंज्यूमर हर, हर महीने भुगतान कर रहे हैं, अपना टाइमली पेमेंट कर रहे हैं। दूसरा जो रेड कलर में है उसमें है कि अपना कंज्यूमर पेमेंट नहीं कर रहे हैं, आपका बिल एकुमुलेट होता जा रहा है, आपको फाइन लगते जा रहा है। तो पहला केस मान लो देखते हैं क्या हो रहा है। जैसे पहला केस है एक हज़ार रुपये का बिल है, उसमें आप जैसे जानते हैं हमने ये, मैंने ये एग्जांपल बिहार के लिए लिया है। बिहार का जो भी रेट है, जो भी फाइन का रेट है, उसके अकॉर्डिंग मैंने इसको कैलकुलेट करके दिखाया है। जैसे आपको एक हज़ार रुपये का बिल है तो उसमें आपको डेढ़ परसेंट का rebate मिलता है, यानी कि पंद्रह रुपये का rebate मिलता है। यानी कि अगर आपका बिल एक हज़ार रुपये का बना तो आपको अगर टाइम पे पेमेंट करेंगे तो नौ सौ पचासी रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। उसके अलावा आप अगर उसको ऑनलाइन पेमेंट करते हैं टाइम पे तो आपको एक परसेंट का और rebate मिलता है, यानी कि दस रुपये का और rebate मिलेगा जो आपको अगले बिल में एडजस्ट करके मिलता है। यहाँ पे मैंने उसी बिल में एडजस्ट करके दिखाया है ताकि आपको कैलकुलेशन थोड़ा सिंपल हो सके। इसका मतलब है कि अगर आपका एक हज़ार का बिल है और आप उसको टाइम पे पेमेंट करते हैं और ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो आपको सिर्फ नौ सौ पचहत्तर रुपया पेमेंट करना पड़ेगा, आपको पच्चीस रुपया rebate मिल जाता है। ऐसे ही अगर आप छः महीना तक हम लोग कंसिडर अगर करते हैं, छः महीने तक अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो हर महीने आपको नौ सौ पचहत्तर रुपया पेमेंट करना पड़ेगा अगर आपका बिल एक हज़ार का बनता है तो। तो ऐसे में आपका टोटल छः महीना में अंठावन सौ पचास रुपये का बिल पेमेंट करना पड़ेगा। अब उल्टा साइड देखते हैं कि अगर आप हर महीने बिल का पेमेंट नहीं करते हैं तो क्या होगा। जैसे एक हज़ार का आपका बिल बना, आप पेमेंट टाइम पे नहीं करते हैं तो उस पर पंद्रह रुपये का Late fine चार्ज हो गया, डेढ़ परसेंट Late fine लगता है, तो आपको पंद्रह रुपया उस पर Late fine होकर आपका बिल हो जाएगा एक हज़ार पंद्रह रुपया। अगले महीने फिर आपको एक हज़ार का और बिल बन जाएगा तो उस समय आपका बिल हो जाएगा दो हज़ार रुपया, उस पर आपको Late fine लग जाएगा डेढ़ परसेंट के हिसाब से तीस रुपया। पहले से आपको पंद्रह रुपया Late fine लगा हुआ था, दोनों जोड़ देंगे तो आपको टोटल Late fine हो गया पैंतालीस रुपया, यानी कि जब अगला बिल आपको बनेगा तो उस समय आपका बिल हो जाएगा दो हज़ार पैंतालीस रुपया। ऐसे ही तीसरे मंथ के बाद जब आपका बिल एक हज़ार का और बन जाएगा तो तीन हज़ार रुपया आपका मूल आ, मतलब अमाउंट हो गया, उस पर डेढ़ परसेंट का फाइन लगेगा जो कि पैंतालीस रुपया हो गया, और उसके पिछले मंथ तक आपको पैंतालीस रुपया ऑलरेडी फाइन लग चुका है, तो दोनों मिला के नब्बे रुपया फाइन लग गया, यानी कि तीन हज़ार नब्बे रुपया। ऐसे ही आप नीचे कैलकुलेट करेंगे तो छः महीने के बाद आपको जो बिल अमाउंट आ जाएगा वो छः हज़ार रुपया मूल अमाउंट हो जाएगा और तीन सौ पंद्रह रुपया आपको Late fine हो जाएगा, तो आपको टोटल तिरसठ सौ पंद्रह रुपया का भुगतान होगा, पेमेंट आपको ड्यू हो जाएगा। यानी कि आपको जहाँ अंठावन सौ पचास रुपये पेमेंट होता अगर आप हर महीने पेमेंट करते, वहीं आपको छः महीने के बाद पेमेंट करते हैं तो आपको चार सौ पैंसठ रुपया पेमेंट एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तिरसठ सौ पंद्रह माइनस अंठावन सौ पचास करेंगे तो आपको चार सौ पैंसठ रुपया एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा। अब इस एक्स्ट्रा का क्या मतलब है? एक्स्ट्रा ये चार सौ पैंसठ का मतलब अगर आपका महीने का बिल हमने एक हज़ार कंसिडर किया है, यानी कि आपको छः महीना अगर आप छोड़ देते हैं तो आपको लगभग आधे महीना का बिल एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है। अब ये आधे महीना तो सिर्फ छः महीना के लिए है, अगर आप इसको जितने लंबे पीरियड के लिए छोड़ेंगे ये अमाउंट देखिए कैसे इंक्रीज करता है। अभी हम लोगों ने ये छः महीने के लिए कैलकुलेट किया, अगर हम लोग इसको बारह महीने के लिए कंसिडर करते हैं तो देखिए मैंने नेक्स्ट स्लाइड में दिखाया है, यहाँ पर देखिए मैंने बारह महीने के लिए स्लाइड ले लिया है, बारह महीने के लिए मैंने वही हिसाब कैलकुलेट किया है। तो आप देखिए अगर बारह महीने तक एक एक नौ सौ पचहत्तर नौ सौ पचहत्तर का पेमेंट करते हैं तो ग्यारह हज़ार सात सौ भुगतान करना होगा। वहीं दूसरे तरफ आप देखिए तो बारह हज़ार के बदले में आपको तेरह हज़ार एक सौ सत्तर पेमेंट करना है, यानी कि टोटल अगर डिफरेंस दोनों में निकालेंगे ग्यारह हज़ार सात सौ और तेरह हज़ार एक सौ सत्तर।
जो कि डिफरेंस आपका हो जाएगा चौदह सौ सत्तर रुपया, यानी कि लगभग आपका डेढ़ महीने का बिल हो गया वो। यानी कि अगर आप एक साल तक छोड़ देते हैं तो आपको डेढ़ महीना का एक्स्ट्रा बिल पेमेंट करना पड़ेगा। अगर छः महीना में थे तो आपको सिर्फ पंद्रह दिन का बिल पेमेंट एक्स्ट्रा करना पड़ा था, सिर्फ और छः महीना रुक गए तो आपको डेढ़ महीना का पेमेंट एक्स्ट्रा करना पड़ रहा है। अगर आप इसको डेढ़ साल के लिए छोड़ देंगे तो आप देखिए नेक्स्ट स्लाइड में क्या है। आप देखिए ऐसे ही मैंने सेम कैलकुलेशन को आगे एक्सटेंड कर दिया है अट्ठारह महीने के लिए, तो यहाँ पे आ गया सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास रुपया, जो कि टाइमली पेमेंट करने पे आपको पे करना होगा। और दूसरी तरफ आपको बीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया पेमेंट करना पड़ेगा अगर आप मतलब एक डेढ़ साल तक पेमेंट नहीं करते हैं तो। तो इसमें डिफरेंस जो आ गया आपको तीन हज़ार पंद्रह रुपया, जबकि हमारा मंथली बिल है सिर्फ एक हज़ार रुपया। यानी कि अगर आप डेढ़ साल तक छोड़ देंगे तो आपको एक्स्ट्रा तीन महीने का बिल पेमेंट करना पड़ेगा, मतलब कि जो Late fine होगा वो आपको तीन महीने के बिल के बराबर हो जाएगा। अगर आप इसको दो साल तक छोड़ देते हैं तो देखिए फिर और तेज़ी से बढ़ रहा है। अब देखिए दो साल पे छोड़ देने पे आपका बिल तेईस हज़ार चार सौ पेमेंट करना पड़ेगा अगर टाइमली पेमेंट करते हैं तो, और लेट से पेमेंट करने पे आपको यानी नहीं, नहीं पेमेंट करते हैं तो आपको अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, यानी कि टोटल पाँच हज़ार का डिफरेंस हो गया। यानी कि दो साल में आपको अब तीन महीना का जो बिल लग रहा था अब आपको हो गया पाँच महीना का बिल, मतलब सिर्फ अगले छः महीना में आपको दो महीना का और बिल एक्स्ट्रा पे करना हो। जैसे आपका पीरियड बढ़ते जाएगा ये डिफरेंस और तेज़ी से बढ़ते जाता है, क्योंकि आपका मूल अमाउंट भी बढ़ते चला जाता है तो उस पर इंटरेस्ट अमाउंट भी बढ़ते चला जाता है। जैसे आप देखिए स्टार्टिंग में आपको ब्याज अमाउंट कितना लग रहा है, पंद्रह रुपया, उसके बाद से तीस रुपया, फिर हर महीने जैसे जैसे आपका मूल अमाउंट बढ़ते जा रहा है आपका ब्याज अमाउंट भी जो भी Late fine है वो भी बढ़ते जा रहा है। तो जितना भी आप डिले करेंगे आपको जो भी आपका फाइन लगने का जो रेट है वो भी बढ़ते चला जाता है। अगर आप इसको ग्राफ में देखेंगे तो देखिए क्या है, ये छः महीना पे चार सौ पैंसठ है, बारह महीना पे ये चार सौ पैंसठ है, चौदह सौ सत्तर हो गया। फिर अठारह महीने पे मतलब छः छः महीने का डिफरेंस भी आप देखिए चौदह सौ से तीन हज़ार हो गया, फिर अगले छः महीने में तीन हज़ार से ये पाँच हज़ार हो गया। तो ये ग्राफ काफ़ी तेज़ी से ऊपर चला जाएगा। तो इसका मतलब है कि अगर आप डिले करते भी हैं तो आप कुछ टाइम के बाद से पेमेंट ज़रूर कर दें, क्योंकि जितना दिन आप ज़्यादा डिले करेंगे आपका मूल अमाउंट बढ़ते चला जाएगा और आपके ऊपर फिर इंटरेस्ट का जो रेट होगा, रेट तो वही रहेगा बट मूल अमाउंट बढ़ जाने से आपका इंटरेस्ट अमाउंट भी बढ़ते चला जाता है। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप बिल का पेमेंट अगर आप किसी मंथ मिस कर जाते हैं या दो मंथ मिस कर जाते हैं तो उसको आगे चल के पेमेंट कर दें, क्योंकि जितना आप डिले करेंगे आपका Late fine उसके अकॉर्डिंग आपका मूल अमाउंट के साथ साथ बढ़ता चला जाएगा और आपके ऊपर काफ़ी अधिक बर्डन क्रिएट हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तक नए नए वीडियोज लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।